Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। शिव पंचायत शिव महापुराण कथा का श्रवण करती हूँ मैं भी, और आप सभी तक उसमें से महत्वपूर्ण जो गुरुजी द्वारा जानकारी दी जाती है उसे पहुँचाने का प्रयास करती हूँ। ऐसे में कई बार आप सभी ने देखा होगा, हम सभी महिला हों या पुरुष अपने इष्ट के आगे, भगवान के आगे रो देते हैं, इसका क्या फल मिलता है? तब गुरुजी कहते हैं, जब महिला अपने भगवान के आगे, वह भोलेनाथ हो या कोई भी इष्ट हो, उनके आगे रो देती है तो इसका फल जो है यही होता है कि जीवन में उसके गलती से भी कोई पाप हो गए हों उसके परिवार के सदस्यों द्वारा या उसके द्वारा, तो उनका पूर्ण रूप से जो है नाश हो रहा होगा, हो रहा होता है और पूर्ण रूप से मन की जो है स्वच्छता हो रही होती है। इसका परिणाम भी यही होता है कि हमारे भाव, हमारी पूजा जो है वह कहीं ना कहीं सफलता की ओर है। हमारे भाव जो है पूर्ण रूप से सच्चे हो रहे हैं, हमारे भाव जो है, हमारे पाप जो हमने गलती से भी किए हैं वह पूर्ण रूप से नष्ट हो रहे होते हैं। गुरुजी ने Aaj Ki Katha के अंत में जब आरती होने वाली होती है, अर्थात कथा का विराम हो रहा होता है, तब यह जानकारी दी। हर हर महादेव, जय माता दी।